हाँ भाई, आगे क्लास में। गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग। <clears throat> आज थोड़ा लाइट का इश्यू है, मैं ना अपना वीडियो ऑन नहीं कर रहा, जैसी लाइट आएगी करता हूँ ना, तब तक हम काम शुरू कर रहे हैं। सबने रीड कर लिया होगा भाई प्राइमरी सेकेंडरी सेल को। मॉर्निंग मॉर्निंग बेटा। इस चैप्टर का लास्ट पार्ट शुरू कर लें भाई। कंडक्टर्स, ध्यान से सुनते रहना और बहुत इजी पार्ट है। कंडक्टर्स का मतलब तो सारे बच्चों को पता ही है, जिसमें से आप करंट पास करवा सकते हो ना। कंडक्टर्स का मतलब क्या हुआ? जिसमें से आप इजीली करंट पास करवा सकते हो। सबस्टांसेस जो अलाउ करते हैं इलेक्ट्रिक करंट को, ठीक है जी, वो सबस्टांसेस जो अपने आप में से करंट पास को अलाउ करते हैं उसको आपने क्या बोल दिया है? कंडक्टर। अब यहाँ ना कंडक्टर्स की दो कैटेगरी आ जाएँगी, आप में से मैक्सिमम बच्चों को पता भी होएगा। एक होएँगे आपके पास मेटेलिक, क्योंकि इसके बाद जो चैप्टर शुरू करेंगे ना हम लोग आयनिक इक्विलिब्रियम, केमिकल के बाद आयनिक, एक होएँगे मेटेलिक कंडक्टर्स और दूसरे आपके पास होएँगे इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर्स। ठीक है जी, एक होएँगे मेटेलिक कंडक्टर, दूसरे होएँगे आपके पास इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर। मेटेलिक कंडक्टर का एक नाम आप जानते हो, क्या रख सकते हो आप इसको? Electronic conductors. मेटेलिक कंडक्टर्स का दूसरा नाम क्या रख सकते हो आप लोग? इलेक्ट्रॉनिक कंडक्टर्स, क्योंकि इसमें करंट पास होने की वजह क्या होएगी? इलेक्ट्रॉन्स। करंट किसकी वजह से पास होएगा? ड्यू टू इलेक्ट्रॉन्स। और यहाँ जो करंट पास होएगा उसकी वजह क्या होएगी? वो होएगी आयंस।
ठीक है जी? तो कंडक्टर वर्ड क्या हुआ? Substances which allow the electric current to pass through them, जो अपने आप में से करंट को पास होने दें, उनको हम लोगों ने क्या बोल दिया है? कंडक्टर बोल दिया है। और कंडक्टर दो टाइप के आपके पास आ गए, एक मेटेलिक कंडक्टर आ गया, एक आपके पास इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर आ गया। और जो मेटेलिक कंडक्टर है उसमें आपकी पीरियोडिक टेबल का 80 से 85 परसेंट हिस्सा आ जाएगा, 80 to 85 percent part of the periodic table. और पीरियोडिक टेबल आपने ऑलरेडी पढ़ रखी है, जबकि इलेक्ट्रोलाइट में NaCl, KCl, चाहे तो इसको आप लोग फ्यूज्ड स्टेट में ले लो, मोल्टन पिघला हुआ, या फिर इसको आप किस फॉर्म में ले लो, एक्वस फॉर्म में। इस पेज की बात तो क्लियर है सब बच्चों को, मैंने क्या क्या बोला? कोई कंफ्यूजन हो तो बात कर लो। कंडक्टर का मतलब हुआ, तीसरी बार बता रहा हूं, कंडक्टर वो हुए जो खुद में से करंट को पास होने दें। और मैं तो बड़े दो वर्ड्स लिखता हूं जनरली, कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी, बात खत्म, बस दो वर्ड से काम चलता है। कंडक्टर कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी, दो वर्ड से काम चलता है। फिर मेटेलिक कंडक्टर हुए और दूसरे आपके पास इलेक्ट्रोलाइटिक हुए, मेटेलिक ड्यू टू इलेक्ट्रॉन्स हुए, इलेक्ट्रोलाइटिक ड्यू टू आयंस हुए, सिंपल। हाँ जी, पिघला हुआ बेटा, तो हिंदी में लिख दिया मोल्टन। यार इतना डिफिकल्ट हो गया। मेटेलिक मतलब मेटेलिक जिसमें, तो जी ये एक, ये सबसे खतरनाक बहाना होता है। क्लियर? मेटेलिक मतलब मेटेलिक जिसमें इलेक्ट्रॉन्स की वजह से करंट चले, पूरी पीरियोडिक टेबल, पूरा एस ब्लॉक, पूरा पी ब्लॉक, पूरा डी ब्लॉक। मेटेलिक कंडक्टर का मतलब क्या हुआ? मेटल्स जिसमें इलेक्ट्रॉन की वजह से करंट चलता हो। जहां अगर तुम सोडियम में करंट फ्लो करोगे तो चलेगा, अगर तुम आयरन की नेल लेकर हमारे स्विच बोर्ड में जो वो सॉकेट बना है उसमें घुसेड़ दोगे तो क्या होएगा? करंट फील होएगा कि नहीं होएगा? तो किसकी वजह से हो रहा है वो? इलेक्ट्रॉन की वजह से हो रहा है। नहीं तो समझी कि नहीं? और बताऊं? चलो ठीक है, चलो जी। इसके बाद आपके पास है factor affecting electrolytic conductors. Conduction को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट कर रहे हैं, और ये भी आपके फिंगर टिप्स पे है, जो थोड़ा सा भी ध्यान दे लेगा। Factors affecting the electrolytic conduction, electrolytic conduction को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट कर सकते हैं? तो सबसे पहली बात जो हमने इलेक्ट्रोलाइसिस पढ़ा ना, सबसे पहली बात जो हमने इलेक्ट्रोलाइसिस पढ़ा ना, इलेक्ट्रोलाइसिस, उस बेसिस पे, उस बिहाफ पे अगर मैं बात करूं, उस बिहाफ पे अगर मैं बात करूं, ध्यान से सुनना भाई, दो तीन लोग वेटिंग रूम में है ना, संचिता वेटिंग, अभी संचिता ही तो क्वेश्चन कर रही थी।
अरे रिस्की जोन होता है बच्चे, पता लगता है कि ना आ, कोई इन नहीं कर रहा, मेरा ध्यान चला गया, मैंने इन कर लिया तुम्हें ना। सुनो, factors affecting the electrolytic conduction, ध्यान से सुनना भाई। इसमें आपने ना इलेक्ट्रोलाइसिस पढ़ा हुआ है, उस इलेक्ट्रोलाइसिस में आपने एक बात पढ़ी थी, ध्यान से सुनना, वो था कि मुझे NaCl का इलेक्ट्रोलाइसिस करवाना है, मुझे KCl का करवाना है, मुझे कॉपर सल्फेट का करवाना है, मुझे कॉपर सल्फेट की जगह AgNO3 का करवाना है या मुझे एसिटिक एसिड का करवाना है, बड़ा फर्क है। तो उसी बात को मैं लिखने जा रहा हूं और आप में से 90% जनता इस बात को जानती है, that is the nature of the electrolyte, nature of the electrolyte. अब ये वीक है या स्ट्रोंग है, इसी बात को लेकर ना हमारा आयनिक इक्विलिब्रियम चैप्टर बन जाना है, वीक है या स्ट्रोंग है। और इस बात को ना बड़ा सिंपल वे में, जिसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कम है, जिसको बोलते हैं alpha very less than one, एक होता है alpha is equal to one या अप्रोक्स वन, कोई हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन ना कर रहा हो, टेन परसेंट डिसोसिएशन कर रहा है, और कोई आपके पास हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन कर रहा है, क्लियर। तो अगर कोई हंड्रेड परसेंट या इसके आसपास का डिसोसिएशन शो कर रहा है तो आप उसको स्ट्रोंग बोलोगे। और सारे बच्चे जानते हैं इस कैटेगरी में H two S O four भी आ रहा है, इस कैटेगरी में एच सी एल भी आ रहा है, इस कैटेगरी में H C, H N O three भी आ रहा है, इस कैटेगरी में के सी एल भी आ रहा है, इस कैटेगरी में मैक्सिमम सोल्ट्स आ रहे हैं। जैसा कि मैं आपको ऑफलाइन क्लासेस में बार-बार बोलता रहा, मैक्सिमम सोल्ट इस दुनिया के अच्छे वाले इलेक्ट्रोलाइट है, मैक्सिमम सोल्ट, और इधर पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के एसिड्स आ रहे हैं, जैसे तुम्हारा फॉर्मिक एसिड, जैसे तुम्हारा एसिटिक एसिड, जैसे तुम्हारा ऑक्सैलिक एसिड। और एक बहुत परफेक्ट सा एग्जांपल है, क्योंकि मुझे आगे ना इक्विलिब्रियम चैप्टर दिख रहा है तो मैं उसके अकॉर्डेंस में भी लिखने जा रहा हूं। अमोनियम हाइड्रोक्साइड एक वीक बेस है आपके पास, तो आपके दिमाग में अगर ये बात गई कि मुझे नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट से भी इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस अफेक्ट होती हुई दिखती है, नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट से भी, नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट से भी इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस अफेक्ट होती हुई दिखती है, नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट से भी इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस अफेक्ट होती हुई दिखती है, नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट से भी इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस अफेक्ट होती हुई दिखती है, तो कहीं ना कहीं वीक वो हुए जिनका जो कंडक्टेंस है वो वीक है, कम है। क्यों? क्योंकि उनका, क्योंकि उनका, उनका डिसोसिएशन वीक वालों का कम है और स्ट्रोंग वालों का डिसोसिएशन ज्यादा हो रहा है। अगर इतनी बात आपको समझ में आ गई है तो, तो इनको स्ट्रोंग बोल दिया जो ऑलमोस्ट आयोनाइज्ड है, जो ऑलमोस्ट आयोनाइजेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और वीक उनको बोल दिया जो दस परसेंट, दो परसेंट, पांच परसेंट, सत्तर परसेंट, वाले इधर कैटेगरी में और पंद्रह बीस परसेंट वाले वीक वाली कैटेगरी में डाल दो। अगर ये बात आपको समझ में आई हो तो मैं सेकंड नंबर पे चलूं भाई।
चलो जी, दूसरी कैटेगरी मेरे पास पता है क्या है इसके अंदर? कॉन्सेंट्रेशन। इसको लेकर तुम इजीली अपने दिमाग में बात डाल सकते हो। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन जिसमें तुम लोगों ने आयंस को ले रखा है। क्या किसी के पास इसको लेकर कोई ओपिनियन है? देखो मेरी बात सुनो, सिंपल बात का जवाब देना, भीड़ में तेज चल, चल सकते हो या भीड़ ना हो तब चल सकते हो? ठीक है ना, तो बात खत्म हो गई है कि अगर तुम कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन को कंडक्टेंस से सीधा सीधा कनेक्ट करोगे तो कौन सा साइन आ जाएगा आपके पास? इनवर्सली। और कुछ बोलने की नीड ही नहीं इसके अंदर। देखो भाई 0.1 M, 0.01 M, 0.001 M, सारे के सारे एसिटिक एसिड हैं। तो क्या कोई बता सकता है कि मैक्सिमम कंडक्टेंस कहाँ है, क्यों है? वेरी गुड, तो इसकी मैक्सिमम कंडक्टेंस है और इसकी और भी वजह आएगी, वो हम आयनिक इक्विलिब्रियम के अकॉर्डिंगली इसी चैप्टर में सीखेंगे, जिसको ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन थ्योरी बोलते हो आप लोग, ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन थ्योरी बोलते हो आप लोग। अच्छा जी, तीसरे फैक्टर की तरफ चलूं, व्हाट अबाउट द टेम्परेचर, क्या मान के चलते हो? वो भी इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस में। हाँ बढ़ेगा बिल्कुल ना, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ने से कंडक्टेंस बढ़ती है। क्यों बढ़ती है? इसके पीछे रीजन है, due to increasing ionization, due to increasing ionization, due to increasing ionization. इतनी बात अगर आप समझ गए हो तो फोर्थ नंबर पे चलें भाई, कोई कंफ्यूजन? ठीक है जी, टेम्परेचर की बात समझ में आ गई। अब थोड़ा सा आप चलना साइज ऑफ आयंस पे, एस ब्लॉक एलिमेंट में चलो और केमिकल बॉन्डिंग में चलो, खटखट खट बात समझ में आ जाएगी। हाँ, जितना साइज बड़ा होएगा कंडक्टेंस उतनी कम हो जाएगी, चाहे उसको हाइड्रेटेड फॉर्म में कंसीडर कर लो, इधर इन फ्री स्टेट और इन सोलवेटेड। सोलवेटेड समझते हो ना, हाइड्रेटेड, क्लियर है। और इसका बढ़िया एग्जांपल है आपके एस ब्लॉक एलिमेंट्स में भी और केमिकल बॉन्डिंग में भी, बढ़िया एग्जांपल है। एग्जांपल दूँ या क्लियर है सारी बात? लो जी, lithium plus aqueous, sodium plus aqueous, potassium plus aqueous, rubidium plus aqueous. बोलो भाई इसकी कंडक्टिविटी बेस्ट है।
ये ठीक है भाई? और इसका रीजन आप में से कोई बच्चा बताएगा? Hydrated lithium plus is largest in size, इसलिए इसकी कंडक्टिविटी क्या चली गई है, सबसे पुअरेस्ट। और अगर मैं इसकी जगह पर lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium ले लूँ, अब बताओ भाई कंडक्टिविटी किसकी ज्यादा है? लिथियम प्लस की, क्योंकि अब ये गैसियस स्टेट में चल रहे हैं ना, तो गैसियस स्टेट में चलेंगे तो जिसका भी साइज स्मॉल है उसकी मूवमेंट, उसकी मोबिलिटी फास्टेस्ट है। तो इसकी मोबिलिटी, फास्टेस्ट मोबिलिटी की वजह क्या है? Due to smallest size. बोलो भी अगर बात क्लियर हो गई है तो सारी, कोई कंफ्यूजन तो जल्दी से डिस्कस कर लो। तो जी चलो जी, अब कुछ फॉर्मूलों का कलेक्शन कर लें इस चैप्टर में से, मतलब ये जो पार्ट चल रहा है कुछ फॉर्मूलों का कलेक्शन कर लें भाई। चलो ध्यान से सुनना भाई, कुछ स्पेशल फॉर्मूले आने वाले हैं जिसमें कंडक्टेंस का फॉर्मूला आएगा, कंडक्टिविटी का फॉर्मूला आएगा, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला आएगा, रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला आएगा, ठीक है भाई। और इन सबके सिंबल भी मैं साथ साथ लिख दूँ। कंडक्टेंस को हम हमारी, अ, एनसीईआरटी से चलवाएँगे जी से, कंडक्टिविटी को हम कापा से चलवाएँगे, रेजिस्टेंस तो आप सारे जानते ही हो आर से चलवाएँगे, और रेजिस्टिविटी को इस जगह में हम रो से चलाएँगे, ठीक है जी। इसके अलावा तीन फिगर और रह जाएँगे हमारे पास, मोलर कंडक्टेंस, इक्विवेलेंस कंडक्टेंस, एक सेल कांस्टेंट। क्लियर ना? वो भी मैं पैरेलल में लिख ही देता हूँ जिससे हम फॉर्मूलों का कलेक्शन कर पाए, और इसी के अराउंड सारा के सारा ये टॉपिक घूमता रहता है। चलो जी, सबसे पहले अभी फिजिक्स वाले फॉर्मूले सीख लें। आर इज इक्वल्स टू सीधा सीधा लिखें रो एल बाई ए, ठीक है जी। इस आर की जगह पर वन बाई जी लिख दें, इस रो की जगह वन बाई कापा लिख दें, एल बाई ए लिख दें। इसको फॉर्मूला नंबर वन बोल दें, इसको फॉर्मूला नंबर टू बोल दें।
आर सब बच्चे जानते हैं रेजिस्टेंस है, रो सब बच्चे जानते हैं रेजिस्टिविटी है, एल बाई ए सारे बच्चे जानते होंगे सेल कांस्टेंट है। एल बाई ए क्या है जी? Cell constant. L by A क्या है जी? Cell constant. अब सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है जब इन सबका डिस्कशन चल रहा हो ना, तो इन जगहों पे आप इनकी यूनिट्स के बारे में जरूर बात करो। अगर यूनिट्स कंफर्म्ड है तो आप maximum part of the questions इसके कर सकते हो, maximum part of the questions इसके कर सकते हो। तो मेरे पास आर रेजिस्टेंस की यूनिट क्या होएगी? ओ एच एम। और अगर इसकी जगह पर रो आ जाए तो बच्चे समझदार हैं, क्या करेंगे? R into A divided by L. यहां लिख दिया ओम, यहां लिख दिया मीटर स्क्वायर, यहां लिख दिया मीटर। कैंसलेशन से क्या बन गया? ओम इंटू मीटर। ये रो की यूनिट बन गई है। साथ साथ में काम खत्म करते जा रहे हो। एल बाई ए, ऊपर क्या लिखा है जी? मीटर, नीचे क्या लिखा है? मीटर स्क्वायर, तो क्या बन गया? मीटर इनवर्स। बोलो भाई। अब जी की यूनिट बना रहे हो आप, जी की यूनिट बनाओगे तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में क्या चलना चाहिए, जो वन बाई कापा है ना, सब उल्टा कर दो। जैसे आर की यूनिट थी ना, उसका इन्वर्स कर दो, ओम इनवर्स। इसी को और करके आप क्या लिख देते हो? M H O. Ohm inverse को क्या लिख देते हो बच्चों? एम एच ओ। क्लियर ना? अब अगर तुम्हें कापा की यूनिट बनानी पड़े तो इधर तो एम एच ओ लिखा हुआ ही है, इस पूरे की यूनिट इंटू क्या कर दिया? मीटर स्क्वायर बाय क्या कर दिया? मीटर। इस पूरे की जगह क्या लिखा है आप लोगों ने? इस पूरे की जगह क्या लिखा है आपने? इस पूरे की जगह क्या लिख रखा है? एम एच ओ। ये लो जी, मैं लिख ही देता हूं अलग से। वन बाय जी को आपने क्या लिख रखा है? एम एच ओ, ओम इनवर्स। और यहां आपके पास कापा पड़ा हुआ है, यहां आपके पास एल बाई ए पड़ा हुआ है। इस कापा की अगर आपको यूनिट बनानी है तो मतलब ओम इनवर्स मीटर इनवर्स सीधा सीधा आंसर आ गया है ना, ओम इनवर्स और मीटर इनवर्स सीधा सीधा सा आंसर है। तो हाईलाइट कर देता हूं भाई, अपनी कॉपी में लिख लेना। ये ओम हो गया, ये ओम इंटू मीटर हो गया, ये आपके पास मीटर इनवर्स हो गया, यहाँ आपके पास ओम इनवर्स या एम एच ओ हो गया मो, क्लियर। और कापा की यूनिट आपके पास ओम इनवर्स मीटर इनवर्स हो गई है। क्या ये इंपॉर्टेंट है? हाँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सीधे सीधे क्वेश्चन मैचिंग करवा लेता है इसको लेकर, सीधे सीधे क्वेश्चन मैचिंग करवा लेता है इसको लेकर। इधर चार आपके पास ये क्वांटिटीज लिखी होंगी, conductance, conductivity, resistance, resistivity, cell constant. उधर यूनिट्स लिखी होंगी जिसको आपने मैच करवाना होगा।
हाँ तो उसको ओम इनवर्स लिख दिया ना। ओम इन वो एम एच ओ इनवर्स करोगे तो ओम ही हो जाएगा ना इनवर्स। इसको कह रहे हो क्या आप? इसकी बात कर रहे हो? चेक कर लेते हैं। यहाँ मेरे पास मुझे यूनिट किसकी चाहिए? कापा की। तो कापा इज इक्वल्स टू मेरे पास क्या आ गया? जी ऊपर आया ना, ये कह रहे हो आप? हाँ ठीक है। Kappa is equals to G multiply होके इधर आ गया और एल बाई अपनी जगह पर पड़ा हुआ है। और जी की यूनिट आप ऑलरेडी जानते हो एम एच ओ है या ओम इनवर्स है, बिल्कुल ठीक है, ओम इनवर्स है, यूनिट हमने सही लिखी हुई है बिल्कुल ठीक है ना। हाँ हाँ हो सकती है, मैं बताने वाला हूँ अभी। इन पाँचों के बारे में पहले दिमाग में सेट कर दूँ एक बार, जब ये सारी की बातें क्लियर हो जाए, ओम क्या है, ओम इंटू मीटर क्या है, क्लियर ना, मीटर इनवर्स क्या है, एम एच ओ या ओम इनवर्स क्या है, ओम इनवर्स मीटर इनवर्स क्या है, उसके बाद फाइनल स्टेज में बताऊँगा कि जो तुम्हारे पास एम एच ओ है इसको हम लोग बीच में मिक्स नहीं किया। कई बार ना मैंने देखा इसका ड्रॉबैक क्या आता है, मिक्स करने के बच्चा पता नहीं क्या क्या बोले जा रहे हैं ये। तो अब मैं फाइनल स्टेज में आपको बता रहा हूं कि जो मेरे पास ओम इनवर्स है या मेरे पास एम एच ओ मो है, इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, साइमंस। क्लियर ना, इसी को हम साइमंस बोल देते हैं। ये फाइनल राउंड में मैंने बता दिया आपको, लेकिन मेन टारगेट are कौन है, रेजिस्टेंस। क्लियर, इसी के पैरेलल में कौन खड़ा हुआ है, दैट इज द रो. तो अभी एक बार ना लास्ट राउंड लेते हैं दो मिनट का, ये ओम, ये ओम इंटू मीटर। अब दूसरा जी और कापा एक स्टेज एक प्लेटफॉर्म पे, इसका कौन है जी, ओम इनवर्स, इसका ओम इनवर्स मीटर इनवर्स। अब सोचो ना, आर को क्या लिखा ओम, आर को क्या लिखा ओम, पैरेलल में जी को क्या लिख दिया ओम इनवर्स। चलो इधर आ जाओ, रो को क्या लिखा ओम इंटू मीटर, इसको क्या लिख दिया ओम इनवर्स मीटर इनवर्स, उल्टे तो है एक दूसरे के, और बस एक ही बच गया एल बाई ए, तो सीधा सीधा आंसर आ जाएगा। चलो फाइनल राउंड लेते हैं आप ही में से किसी बच्चे से। हाँ जी, फर्स्ट, नाउ सेकंड, ठीक है भाई, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ।
हाँ जी, एक तरफ लिखा हुआ है आपने जी कंडक्टेंस, उल्टा R resistance, rho resistivity, kappa resist, ये मेरे पास रेजिस्टिविटी और कापा मेरे पास जस्ट उल्टा हो जाएगा उसका कंडक्टिविटी, यानी स्पेसिफिक कंडक्टेंस बुक्स में लिखा मिलेगा L by A, cell constant. तो किसी एक बच्चे को पकड़ लेते हैं। हाँ जी भाविका, जल्दी से इनके यूनिट्स बताना। कंडक्टेंस की ओम इनवर्स हो गई, ये लो जी, इसकी एम एच ओ लिख दीजिए, इसको साइमंस लिख दिया। चलो वेरी गुड जी। ओम मीटर इनवर्स, कापा, सब वेरीफाई कर रहे हैं भाई। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, कौन सा गलत है? थर्ड वन क्या होना चाहिए? ओम, ओम इंटू मीटर। लो जी वापिस सुन लो भाई, आर का उल्टा कौन चल रहा है? जी चल रहा है। आर कौन है? ओम, जो सबसे इजी आठवीं नौवीं दसवीं सीखते आ रहे हो, इसका उल्टा क्या कर दिया? ओम इनवर्स। ये दोनों डन हुए। अब कापा और रो एक दूसरे के इनवर्स है। अगर आर की यूनिट याद है ओम, तो ओम मीटर हो जाएगी और वो ओम इनवर्स मीटर इनवर्स हो जाएगी। बस एक ही तो बच्ची, L by A that is a metre inverse. सब कंफर्म्ड? चलो अब मेरे पास दो क्वांटिटीज और बची हुई हैं। एक क्वांटिटी मेरे पास पता है कौन सी है? That is the equivalence conductance, और दूसरी है मोलर कंडक्टेंस। तो अगर उसकी इंफॉर्मेशन हो कि what is the molarity, तो इस बात को सीखना बड़ा आसान है। तो मैं दोनों टर्म लिख रहा हूं, एक तरफ लिख रहा हूं मोलर कंडक्टेंस, दूसरी तरफ लिख रहा हूं इक्विवेलेंस कंडक्टेंस। ठीक है जी, इसके लिए मैंने एक सिंबल दे दिया है लैम्डा एम करके, और इसका सिंबल मैंने दे दिया लैम्डा ई क्यू करके। One is the molar conductance, second is the equivalence conductance. One is the molar conductance, second is the equivalent conductance.
One is a molar conductance, second is the equivalence conductance. अब इन दोनों को अगर हम डिफरेंशिएट कर लें तो बड़ा सिंपल सा काम है, लिसन केयरफुली। यहाँ बड़े सिंपल से वर्ड्स लिखूँगा, पहले दो बार बोल देता हूँ। मैं बोलने वाला हूँ conductance, conductance of the solution which contains the one molar, one molar, one molar concentration of the ions. दूसरा बोल दूँ, equivalence conductance, conductance of the solution which contains 1 gram equivalent या 1 equivalent value of the ionic species और जो भी आपके पास आयोनिक कंपाउंड आप लेके चल रहे हो। सिंपल वर्ड्स दे दूँ बिना क्रैमिंग वाले। एक मोल किसी भी सॉल्यूशन में घुलाओ, उसकी जो कंडक्टेंस है उसका नाम मोलर कंडक्टेंस है, और जिसमें एक इक्विवेलेंट डिसोल्ड हो उसकी जो कंडक्टेंस है उसका नाम इक्विवेलेंट कंडक्टेंस है। अगर किसी भी सॉल्यूशन में जो सोल्ट घुला है उसकी क्वांटिटी एक मोल ले लो और उस एक मोल क्वांटिटी की वजह से जो कंडक्टेंस आएगी उसको हम लोग मोलर कंडक्टेंस बोलते हैं। और जो एक इक्विवेलेंट, वन इक्विवेलेंट किसी भी सोल्यूट को पानी में घोल लो, उसके आयंस की वजह से जो कंडक्टेंस आएगी उसको इक्विवेलेंट कंडक्टेंस बोलते हैं। अब लिख दूँ इस जगह पे conductance due to ions which are produced by the 1 mole of ionic compound. Simple. और इधर लिख दें इसको conductance due to ions which are produced by the one equivalent of the ionic compounds. ठीक है जी, वन इक्विवेलेंट आयोनिक कंपाउंड्स की वजह से जो कंडक्टिविटी आई, वन इक्विवेलेंट कंपाउंड की वजह से जो कंडक्टिविटी आई उसको आपने क्या नाम दे दिया है, इक्विवेलेंट। और एक मोलर आयंस की वजह से जो कंडक्टिविटी आई उसका नाम क्या दे दिया आपने, मोलर कंडक्टेंस। इस बात को आपने अपने दिमाग में डाल लिया होगा। चलो अब नंबर टू पे जाकर पता है क्या करते हैं हम, कंड-, मोलर कंडक्टेंस में और कंडक्टेंस में कापा में रिलेशन सीख लेते हैं। Relation in between lambda m and kappa. मैंने कहा था ये बड़ा आसान सा काम है, इस टॉपिक पे कोई ज्यादा बोदर करना नहीं है, बस आपको पाँच सात फॉर्मूले याद होने चाहिए। क्लियर? एक फॉर्मूला तो सिंपल है, पाँच सात भी मैं ज्यादा बोल गया। एक तो सीधा सीधा है, R is equal to rho L by A, उसी में कन्वर्जन करते रहना। और दूसरे फॉर्मूले अब मैं बोर्ड पे लिखने जा रहा हूँ, relation in between lambda m and kappa, और यहाँ भी सेम लाइन लिख रहा हूँ नंबर टू पे, relation in between lambda equivalence and kappa. देखिए भाई, lambda m is equals to lambda m is equals to kappa into one thousand divided by molarity, और यहाँ लिखा है lambda m is equals to kappa into one thousand divided by normality, molarity की जगह पे नॉर्मेलिटी, क्योंकि मैंने आपसे बार-बार एक ही बात बोलनी है, क्या जब भी मेरे पास कभी कंडक्टेंस निकालनी हो और वन मोल आयंस की वजह से हो तो वन मोलर सॉल्यूशन हुआ और वन इक्विवेलेंट। और मेरे ख्याल में जितने बच्चे क्लास में बैठे मुझे तो हंड्रेड परसेंट से उम्मीद है कि कहीं ना कहीं आप जानते हो कि मोलैरिटी क्या और नॉर्मेलिटी क्या है, और नहीं पता तो लिख देता हूँ जी, molarity multiply with N factor is equal to क्या होती है, नॉर्मेलिटी। जब एन फैक्टर वन हो, जब एन फैक्टर वन हो, जब एन फैक्टर आपके पास वन हो, एन फैक्टर वन, तो आपको, हाँ वो तो ठीक है कर देते हैं। जब आपके पास एन फैक्टर वन हो तो जो मोलैरिटी है वही नॉर्मेलिटी है, और जो आपके पास मान लो NaCl लेके चल रहे हो तो इसकी मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी में कोई फर्क नहीं है, लेकिन अगर आप कैल्शियम क्लोराइड लेके चल रहे हो तो मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी में दिन रात का फर्क है और दो का चेंज से चलेगा वो, एन फैक्टर दो है उसका। एल्यूमिनियम क्लोराइड लेके चल रहे हो तो एन फैक्टर तीन है उसका। बोलो भाई। तो अब एक छोटी सी बात ना पिछले पेजेस पर जाकर आपको बताई थी ना कि लैम्डा एम का कॉन्सेंट्रेशन के साथ इन्वर्सली का रिलेशन है, आप ही ने कहा था भीड़ ज्यादा होएगी तो चलना मुश्किल हो जाएगा। वापस उसी तरफ चले, जब आपसे पूछा जाए कंडक्टेंस का, आयोनिक कंडक्टेंस का कॉन्सेंट्रेशन के साथ क्या रिलेशन है, आप ही ने कहा था सर फैक्टर अफेक्टिंग में इन्वर्स कर दो, अगर भीड़ ज्यादा होएगी तो चलना मुश्किल है। तो अभी मैंने उल्टा ही तो किया है, इसी को ऐसे भी तो लिखा जा सकता है कि lambda m kappa into V, आगे जाकर हमें क्वेश्चन सोल्व करने में हेल्प लगेगी। Lambda equivalence is equal to kappa into V, हमें क्वेश्चन सोल्व करने में आगे हेल्प लगेगी।
वॉल्यूम बढ़ेगा तो कंडक्टेंस बढ़ेगी, लेकिन उसमें भी मैं आपको दो बातें बताऊँगा, ध्यान से सुनो। अभी कंट्रोल करके ना यूनिट्स पे फोकस करते हैं फिलहाल, और फिर लैम्डा एम और लैम्डा इक्विवेलेंस में रिलेशन सीखते हैं। तो अभी फिलहाल मैं यूनिट्स की बात कर लूँ, यूनिट्स और यूनिट्स, ठीक है जी। तो मुझे लैम्डा एम की यूनिट क्या दिखेगी? लैम्डा एम की यूनिट जो मेरे पास आ रही है, अगर मैं सीजीएस में जाऊँ, अगर मैं इसमें सीजीएस में जाऊँ, अगर मैं लैम्डा एम की यूनिट सीजीएस में लिख रहा हूँ, तो ये मेरे पास वैसे तो कंडक्टेंस ही है। एक बार फिर पीछे चलते हैं, दो मिनट पीछे चलते हैं। अच्छा जी, अच्छा जी, हमारे पास जो कंडक्टेंस है उसकी यूनिट क्या है? कहते हैं जी ओम इनवर्स या साइमंस। अच्छा जी, अच्छा जी, अगर मैं बात करूँ कंडक्टिविटी की तो उसकी यूनिट क्या है? आपने कहा जी ओम इनवर्स मीटर इनवर्स, ठीक होगी बात। और वैसे ही अगर मैं आपसे बात करूँ किसकी, मोलर कंडक्टेंस की या इक्विवेलेंट कंडक्टेंस की, ये भी तो फिर आपके पास ओम इनवर्स या फिर एमएचओ या फिर साइमंस ही होएगी ना, बस साथ में क्या जुड़ जाएगा इसके, कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स। आप सुन पा रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? अगर मुझे, अगर मुझे कोई बड़े सिंपल वे में सीजीएस यूनिट पूछेगा तो सीजीएस यूनिट मेरे पास जो बनेगी वो बनेगी साइमंस सेंटीमीटर स्क्वायर, साइमंस तो आना ही आना था, साइमंस सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल, और यहाँ मेरे पास साइमंस सेंटीमीटर स्क्वायर पर इक्विवेलेंट। बस आपको थोड़ा सा फोकस करना है इक्विवेलेंट टर्म पे और मोलर टर्म पे, और इसके अलावा इसमें कोई ऐसा है नहीं कि आप समझ ही ना पाओ। अगर मुझसे आप एमकेएस यूनिट पूछोगे, अगर आप एमकेएस यूनिट पूछोगे तो साइमंस यहाँ metre square per mole, siemens metre square per equivalent. चाहो तो अभी यहाँ बैठकर इसको डिराइव कर लो, कैसे? कापा की यूनिट पुट कर लो, कापा की यूनिट पुट कर लो, मोलर की टर्म मोल पर लीटर पुट कर लो, मोल पर लीटर को मोल पर सेंटीमीटर क्यूब पुट कर लो, सीधे सीधे लैम्डा एम की यूनिट निकल के आ जाएगी। शायद आपको पता हो कि unit of molarity mole per centimetre cube, mole per metre cube, mole per litre. Litre तो हम लास्ट में यूज करते हैं। कोई मेरे से पूछे ना कि वॉल्यूम की एसआई यूनिट क्या है, तो मैं बोलूँगा litre SI unit of the SI unit of litre volume नहीं है, litre is not the SI unit. आपके पास सेंटीमीटर क्यूब है और मीटर क्यूब है, ये सीजीएस है और ये एमकेएस है। तो लीटर हम लीस्ट यूज करेंगे, लेकिन लीस्ट यूज करना जब न्यूमेरिकल सोल्व कर रहे हो, और आपको पता होना चाहिए लीटर यहाँ यूज करना सबसे कन्वीनियंट है, लेकिन क्या करें भाई, ना सीजीएस है ना एमकेएस है।
तो आपने इसको centimetre square, metre square, centimetre square, metre square, per mole, per mole, per equivalent, per equivalent. Per mole क्यों लिखा? अरे डिवाइडेड बाय एम है ना, डिवाइडेड बाय एम है तो पर मोल ही आएगा, डिवाइडेड बाय एन है तो पर इक्विवेलेंट ही आएगा। तो क्या बच्चों को मोलर कंडक्टेंस और इक्विवेलेंस कंडक्टेंस की डेफिनेशन समझ में आती है? पहले पहले डेफिनेशन का मतलब हुआ जब भी किसी सॉल्यूशन में आप लोगों ने एक मोल कभी भी कोई आयंस डाल रखे हैं तो उसकी वजह से जब कोई कंडक्टेंस होगी उसका नाम आपने मोलर रख दिया है, और वन इक्विवेलेंट डाल रखे हैं तो उसको आप लोगों ने इक्विवेलेंस कंडक्टेंस बोल दिया है। Relation in between the lambda and kappa क्या निकला? दोनों के दोनों कंडक्टेंस थी, एक मोलर कंडक्टेंस है, एक स्पेसिफिक कंडक्टेंस मतलब कंडक्टिविटी है, तो दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ही होंगे। और दूसरी बात, बच्चों से मैंने जैसे ही चैप्टर स्टार्ट किया था अब से अप्रोक्सीमेट 20-25 मिनट पहले, तो वहाँ आपको बताया था कॉन्सेंट्रेशन और मोलर कंडक्टेंस में क्या रिलेशन है। आपने कहा सर जहाँ भीड़ ज्यादा होएगी वहाँ चलना मुश्किल है, that mean lambda M and जो, अ, कॉन्सेंट्रेशन है बोथ आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो लैम्डा एम और एम एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गए। मैंने कहा जी एम और एन का क्या रिलेशन है? कहते जी M into N factor is equal to normality है। मैंने कहा जी अगर वॉल्यूम बढ़ा दूँ, आपने कहा जी कंडक्टेंस बढ़ती है, मोलर कंडक्टेंस बढ़ती है। उस चीज को मैं भी एक्सप्लेन करूँगा वीक और स्ट्रॉन्ग दोनों पे। अभी मैं यूनिट्स की बात कर रहा था, siemens centimetre square per mole, siemens metre square per mole, siemens centimetre square per equivalent, siemens metre square per equivalent. इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो मेरे से जल्दी से बात कर लो। एक छोटा सा काम हो रहा है, इसी पेज पे लिख रहा हूं। नंबर थ्री, अगर मुझे कोई बोलेगा लैम्डा एम को लैम्डा इक्विवेलेंस के साथ कनेक्ट करो जब एन फैक्टर आपके पास एक से अलग हो, when the N factor is different from one, तो आपको लगता है कि लैम्डा और लैम्डा इक्विवेलेंस का न्यूमेरिक वैल्यू किसका ज्यादा निकलेगा, लैम्डा एम और lambda equivalence? Lambda, lambda M का न्यूमेरिक वैल्यू आपके पास, लैम्डा एम का न्यूमेरिक वैल्यू लैम्डा इक्विवेलेंस से अलग निकलेगा ना, जब N factor is not equals to one हो। तो इन दोनों को बराबर करने का तरीका, हाँ क्लियर है, इसको चाहे तो एन लिख दो, इसको कुछ बुक्स इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में आकर ना एन की जगह पे जेड लिखना शुरू कर देती है, जेड, और जेड वहाँ पे टोटल पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज को रिप्रेजेंट करेगा। यहाँ मैं अभी जेड लिख रहा हूँ जिससे आपका कंफ्यूजन उसके साथ ना मिले जाकर। और जेड है क्या, वो हमारा जो टोटल पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज है। इस बात को एक्सप्लेन करने का तरीका मैं अभी लेके आ रहा हूं आपके पास, फिलहाल आपके दिमाग में डाल रहा हूं कि जब डिनोमिनेटर में एम है, जब डिनोमिनेटर में एन है, मान लो आप वन एम सोल्यूशन ले रहे हो, वर्डिंग सुनना भाई, मान लो आप वन एम सोल्यूशन ले रहे हो तो by default N factor two होने से वो टू एन हो गया ना। अगर किसी का एन फैक्टर दो है तो one M solution by default he to N हो गया कि नहीं हो गया? तो जब आप यहाँ वन पुट कर रहे होगे, अगर आप देख पा रहे हो मेरे पेन का, अ, ये जो, अ, यहाँ इंडिकेट कर रहा हूं, ये वन लिखूंगा तो ये टू लिखोगे, तो न्यूमेरिक वैल्यू किसकी कम हो जाएगी, लैम्डा इक्विवेलेंस की। डिनोमिनेटर में दो लिखा आपने, और जब लैम्डा इक्विवेलेंस कम हुआ तो उसको लैम्डा एम के बराबर करने के लिए आपने जिस एन फैक्टर को वहां लिया था उसी से मल्टीप्लाई कर दिया। तो लैम्डा एम और लैम्डा इक्विवेलेंस में अगर कोई रिलेशन निकालना चाहेगा तो बड़ा सिंपल सिंपल सा रिलेशन आ रहा है कि lambda M is equal to lambda equivalence तब हो पाएगा जब आप उसको जेड टोटल पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। बोलो भाई, कोई कंफ्यूजन हो तो बात करो। क्यों रहे हैं आप? इसके अभी थ्योरी चला दूं, क्वेश्चन इसके फिर एक साथ कर लेंगे दस बारह। चलो हाँ भाई, अब जो लैम्डा एम है ना या लैम्डा इक्विवेलेंस है उसका representation, listen carefully, lambda M lambda equivalence, अभी फॉर्मूला लिखा था kappa into one thousand divided by molarity, kappa into one thousand divided by normality. ये फॉर्मूला कब यूज कर रहे हो? जब सब कुछ सीजीएस में चल रहा है। Lambda M is equal to kappa divided by M, lambda equivalence kappa divided by N. ये फॉर्मूला कब यूज कर रहे हो? जब आपके पास सब मीटर स्क्वायर में चल रहा है। और एक वन वेरी इंपॉर्टेंट बात लिखने वाला हूं अलग पेन से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिसपे बच्चे कम ध्यान देते हैं और न्यूमेरिकल वहां गलत हो जाता है, ध्यान से सुनना। जब आपके पास यूनिट पर लीटर हो तो आपको मीटर क्यूब की जगह पर ना पर लीटर यूज करें, तो फॉर्मूला लैम्डा एम काप्पा यहां टेन टू पावर थ्री, यहां काप्पा, यहां normality ten to power three. Least come least use आएगा, लेकिन जब भी यूज आएगा तो इसको थोड़ा सा फोकस करके आपको पढ़ना पड़ेगा।
देखो इसमें किसी को प्रॉब्लम नहीं हो सकती है, इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती है, बस आपने एमकेएस को सीजीएस, सीजीएस को एमकेएस में कन्वर्ट किया, बस 1000 ही वहाँ से रिमूव किया। लेकिन जब आपके पास मीटर क्यूब की जगह पर, सेंटीमीटर क्यूब की जगह पर, पर मिलीलीटर की जगह पर, पर, सॉरी सेंटीमीटर क्यूब की जगह पर पर मिलीलीटर, और अगर मीटर क्यूब की जगह पर पर लीटर टर्म यूज होने लग जाए, चलो एक छोटी सी बात बताना मुझे, तुम में से मैक्सिमम बच्चों को पता होगा एक मीटर क्यूब में कितने लीटर है, वहीं से समझ आ जाएगा कितने। तो अब समझ में आ सकता है कि जब मैं मीटर क्यूब हटाकर उसको पर लीटर लिखता हूँ तो why it is divided by ten to power three. बस जो यूनिट है ना बच्चे, वो थोड़ी सी कंट्रोल करके चलनी है कि जो मुझे unit mole per metre cube, mole per centimetre cube की जगह पर मोल पर लीटर लिखने को मिलेगा, तब मैं lambda m is equal to kappa upon m into ten to power three, lambda equivalence kappa divided by n into ten to power three, ये टर्म यूज करने वाला हूँ मैं। चलो जी, इस फाइनल इस पेज को थोड़ा सा संभाल के रखना क्योंकि इस पे फॉर्मूले आ रखे हैं। नेक्स्ट टारगेट आपकी हेडिंग बदल रहा हूँ मैं, ये अभी जो काम किया था उसी को वापस रिपीट कर रहे हैं। Variation of lambda m and G, lambda m molar conductance है, जी सिंपल कंडक्टेंस है विद कॉन्सेंट्रेशन। और आप बोलोगे ये टॉपिक तो अभी आपने समझाया था, बस उसी को कॉपी पेस्ट करना है। Number one, lambda m is equal to क्या था, कापा इंटू we, या फिर ये क्या था, कापा डिवाइडेड बाय एम। तो इसका कंक्लूजन क्या निकला, जब भी वॉल्यूम इंक्रीज करोगे लैम्डा एम की वैल्यू क्या होएगी, बढ़ेगी। जब भी मोलैरिटी बढ़ाओगे लैम्डा एम की वैल्यू क्या करेगी, घटेगी। तो वॉल्यूम बढ़ने से लैम्डा एम की वैल्यू बढ़ती जा रही है। इसके पीछे कोई रीजन आपसे पूछ ले तो स्ट्रोंग के लिए अलग रीजन है और वीक के लिए अलग रीजन है। स्ट्रोंग की कंडक्टिविटी वॉल्यूम बढ़ने से क्यों बढ़ रही है, क्योंकि उसको ज्यादा स्पेस मिल रहा है, उसकी मोबिलिटी इंक्रीज कर रही है, आयोनाइजेशन थोड़ी इंक्रीज करेगा। बच्चे स्ट्रोंग तो ऑलरेडी आयोनाइज्ड है ना, किसी के कंडक्टिविटी बढ़ने की वजह आयोनाइजेशन होती है, और आयोनाइजेशन तो ऑलरेडी हो रखा है इसका स्ट्रोंग का, तो, तो उसके साथ सिर्फ एक ही चीज बढ़ेगी, मोबिलिटी। लेकिन अगर मैं वीक की बात करूँ तो भाई इसका तो आयोनाइजेशन भी बढ़ेगा।
और साथ साथ में मोबिलिटी तो बढ़नी बढ़नी है। लेकिन मेन वजह किसी भी वीक का वॉल्यूम बढ़ने पर लैम्डा एम बढ़ने की मेन वजह क्या है? वीक का, उसका आयोनाइजेशन बढ़ना। कुछ बच्चे कहते हैं इसका कोई एक्सप्लेनेशन दे सकते हो आप? बिल्कुल दे सकते हैं जी। एक चैप्टर है आपके पास आयनिक इक्विलिब्रियम। आयनिक इक्विलिब्रियम के अंदर मेरे पास, इसको अलग पेन से लिख रहा हूं, एक चैप्टर है मेरे पास आयनिक इक्विलिब्रियम, इसके अंदर मेरे पास है क्या Ostwald dilution theory. Ostwald dilution theory, उसने इसको कैसे लिखा हुआ है सुनो, उसने यहां एसिटिक एसिड लिखा, फिर उसको आयोनाइज कर दिया, ठीक है भाई। ये वन जीरो जीरो उसके इनिशियल मोल लिए, वन जीरो जीरो इनिशियल मोल लिए, one minus alpha alpha alpha, ये इक्विलिब्रियम मोल्स लिए, one minus alpha by V, alpha by V, alpha by V, ये इक्विलिब्रियम कॉन्सेंट्रेशन हो गई है। और शायद आप में से कुछ बच्चों को इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में इन सब वैल्यूज को पुट करना आता हो। चैप्टर का नाम था इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जो भी चल रहा है, इसमें था नर्न्स्ट इक्वेशन, उसके अंदर था के इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, वहां न्यूमरेटर में क्या लिखते थे आप? प्रोडक्ट्स, और डिनोमिनेटर में क्या लिखते थे आप? रिएक्टेंट। लिखें एक बार हम लोग इसको, अभी अभी लिखते हैं, बस एक सेकंड रुको। के ए एसिड है, ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, alpha square by V square, ये दोनों न्यूमरेटर में आ गए। डिनोमिनेटर में क्या लिख दिया भाई? One minus alpha by V, और आप समझदार हो इतने तो ये कैंसिल हो गया। Final formula alpha square V one minus alpha बन गया। और आपको पता है के ए तो कांस्टेंट है, नीचे आएगा, नीचे लिखते हैं भाई, मेरी गलती है। लो जी, रिलेशन पलटी मार जाना था अगर हम इसको नीचे ऊपर रखे रखते तो। अल्फा स्क्वायर, नीचे क्या लिख दिया? One minus alpha V. K A अभी मैंने आपको बताया temperature constant, reaction fix, K A fix है। Temperature fix, reaction fix, K A fix है। Temperature fix, reaction fix, K A fix है। ठीक है जी। अब जो मैं बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुन लेना, मुस्कान भी ध्यान से सुनना। के ए को मल्टीप्लाई किया वन माइनस अल्फा से बीई से, ये सारा मल्टीप्लाई हो गया आपस में, सामने अल्फा स्क्वायर है, वीक एसिड है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है, तो one very greater than alpha कर दिया, वन माइनस अल्फा को वन कर दिया, one very greater than alpha कर दिया, वन माइनस अल्फा को वन कर दिया। आपके पास K A into V is equal to क्या आ गया? अल्फा स्क्वायर। और अल्फा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? वी। और अब थोड़ी सी अक्ल लगाओ, अगर मैं वॉल्यूम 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 बढ़ाता चला जाऊँ तो अल्फा की वैल्यू बढ़ती जाएगी, और अगर मैं वॉल्यूम को इनफाइनाइट कर दूँ तो अल्फा आपके पास क्या बन जाएगा? वन। तो किसी ने पूछा क्या किसी वीक इलेक्ट्रोलाइट को स्ट्रॉन्ग बना सकते हो, क्या किसी वीक इलेक्ट्रोलाइट को स्ट्रॉन्ग बना सकते हो? मैंने कहा तरीका तो है। क्या किसी वीक इलेक्ट्रोलाइट को स्ट्रॉन्ग बना सकते हो? मैंने कहा तरीका तो है। तरीका क्या आपके सामने बोर्ड पे है, आप ही बोल दो। वॉल्यूम बढ़ाते चले जाए, क्लियर ना? और जब डाइल्यूशन इनफाइनाइट की तरफ बढ़ जाए, जब डाइल्यूशन इनफाइनाइट की तरफ चला जाए, जब डाइल्यूशन इनफाइनाइट की तरफ चला जाए तो उसी वीक को आप क्या बोल सकते हो? स्ट्रॉन्ग। बोलो भाई, एनी कंफ्यूजन अबाउट इट? तो मेरा कहना था अगर आप वापस हेडिंग पे आ जाओ, अगर आप लैम्डा एम को बढ़ाना चाहते हो विद द वॉल्यूम, तो क्या ये बढ़ सकता है? मैंने कहा हाँ जी बढ़ता है। कहते स्ट्रॉन्ग तो ऑलरेडी आयोनाइज था, उसका क्या बढ़ता है? मैंने कहा उसकी मोबिलिटी बढ़ जाती है, उसका आयोनाइजेशन नहीं बढ़ता। अरे उसका जिसके 720 में से ऑलरेडी 720 नंबर आ रखे, उसका क्या होना है? वो तो ऑलरेडी 720 नंबर पे। लेकिन वीक के केस में स्पेशली हमें अगर किसी का आयोनाइजेशन बढ़ता हुआ दिखता है, वीक के केस में अगर किसी का स्पेशली मुझे आयोनाइजेशन बढ़ता हुआ दिखता है, तो कहीं ना कहीं उसकी वजह क्या है? उसी आयोनाइजेशन को वॉल्यूम ने बढ़ाया, उसी वॉल्यूम के बढ़ने से आयोनाइजेशन बढ़ा और उसी ने मेरे को क्या बढ़ाकर दे दिया? कंडक्टेंस। कौन सी वाली? Molar conductance. तो पेपर में अगर मेरे से वो पूछ रहा है what is the reason behind the increasing molar conductance due to increasing volume, तो आप क्या आंसर दोगे? In case of weak ionization increases और in case of strong mobility increases. अब ये तो लैम्डा एम पे इफेक्ट हुआ, ये तो लैम्डा एम पे इफेक्ट हुआ, what about the kappa?
हाँ जी, कापा डिक्रीजेस विद डाइल्यूशन। कोई समझाएगा ऐसा क्यों हो गया? जैसे लैम्डा एम का तो रीजन लिखा आपने, इसका भी तो रीजन लिखना बनता है ना। इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन कम हो गई, इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन कम हो गई, इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन कम हो गई। और कोई रीजन? और कोई रीजन? नहीं, इतना तो है कि कापा डिक्रीज कर रहा है विद डाइल्यूशन, कांस्टेंट क्यों रहना चाहिए, थोड़ा सा आप इस बात पे बात करो। हम कोई इलेक्ट्रिकल वायर थोड़ी लेके चल रहे हैं, हम एक इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन लेके चल रहे हैं। जब तुम्हारे पास लैम्डा में चेंज आ रहा है, एल बाई ए तो कांस्टेंट रख सकती हो तुम किसी सेल का, किसी भी कैथोड एनोड का क्रॉस सेक्शन एरिया और उन दोनों के बीच की डिस्टेंस, उसको तो तुम फिक्स रख सकती हो। उसके चार जो बचे हुए क्वांटिटीज हैं, एक उसका कापा, उससे जुड़ा हुआ रो, एक उसका जी, उससे जुड़ा हुआ आपके पास आर, वो तो बदलेगा। आपके पास ऐसे ढेरों क्वेश्चन मिलेंगे। एक सेल लिया, उसमें एक इलेक्ट्रोलाइट लिया, उसकी डाइल्यूशन बदली, उसकी कॉन्सेंट्रेशन बदली, क्लियर ना? उसमें एल बाई ए तो सेम पड़ा रहता है क्योंकि सेल को बार बार चेंज कर रहे हो उसके अंदर का सोल्यूशन, लेकिन उसका चार चीजें तो बार बार बदल रही हैं एल बाई ए को छोड़कर, सेल कांस्टेंट को छोड़कर। तो अभी फिलहाल रीजन पे बात करें इसके, इसका रीजन क्या है? Per unit volume number of ions are decreasing with increasing the volume और डाइल्यूशन। अब यूँ समझो कि ये एक कमरा है, इसमें चार आयन है, ये वाले, ठीक है। Per unit length, per unit area, per unit volume number fix है, लेकिन सडन मैंने क्या किया, इसको यहाँ से हटाया, इसको यहाँ से हटाया और ये डबल कर दिया। अब सोचो per unit area, per unit length, per unit volume number of ions बढ़े के घटे? सभी बच्चे क्लास हाथ खड़े करना।
हाँ जी, per unit volume, per unit area, per unit length, number of ions क्या हो रहे हैं, कम हो रहे हैं। इसका मतलब क्या निकला, कहीं ना कहीं अगर per unit area, per unit length, per unit volume number of ions अगर कम हो जाएँगे, साफ सी बात है कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी। Number of ions per unit area, per unit volume अगर कम हो गए, अरे वैसे जो ये तुम्हारा कापा था ना, इसकी यूनिट क्या थी अगर तुम्हें पता हो तो? पर मीटर ही तो है, per metre, per centimetre, per length, per unit length. उसमें नंबर ऑफ आयंस अगर कम हो रहे हैं तो साफ सी बात है कि जो कापा की वैल्यू और डाइल्यूशन के साथ क्या होएगी, डाइल्यूशन बढ़ता जाएगा, कापा की वैल्यू क्या होएगी। वैसे तो फॉर्मूला भी इस चीज को कुछ बड़े स्मार्ट होते हैं, मैंने कहा भी कैसे कम हुई, कहती फॉर्मूला वैलिड है, lambda m divided by V is equal to K, ये दोनों एक दूसरे के इनवर्स चल रहे हैं, तो इसमें पूछने की बात क्या है? मैंने कहा पूछने की बात ये कि अगर एक्सप्लेनेशन आ गया ट्रू फॉल्स में तब क्या करोगे, तब आपके पास एक ही एक्सप्लेनेशन बनता है जो बोर्ड पे लिखा हुआ है। बोलो भाई आगे बढ़ू मैं। अब इसी वेरिएशन को समझाने के लिए वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो मेरे पास है डिबाई, हकल और सेगर इक्वेशन। क्लियर? ये same explanation, explanation of lambda m and concentration का जो रिलेशन आ रहा है वो मेरे पास Debye, H U C K E L Huckel and O N S A G E R equation से आ रहा है। बड़ी सिंपल सी इक्वेशन है, बात को समझना। डिबाई हकल ओनसेगर इक्वेशन। अभी एक बार फाइनल मुझे टच दे दो, अगर मैं किसी का वॉल्यूम बढ़ाऊँगा, what about the lambda?
बढ़ेगा। ठीक होगी बात? अगर मैं किसी का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाऊँगा, what about the lambda m? तो डिबाई हकल ओसेंगर इक्वेशन में इन लोगों ने पता क्या किया, एक फॉर्मूला पुट किया, ध्यान से सुनना। Number one, lambda m, lambda m naught minus A root C. अब इन सब चीजों को एक एक करके समझ ले। What is a lambda m? Given concentration पे molar conductivity. What is a lambda m? Given concentration पे molar conductivity. What is a lambda m naught? Given concentration की जगह पे इनफाइनाइट वॉल्यूम पे मोलर कंडक्टिविटी लिख दूँ, lambda m molar conductivity at given concentration. What is a lambda m naught? What is a lambda m naught? It is the molar conductivity at infinite dilution. Infinite dilution का मतलब समझता है कोई? कॉन्सेंट्रेशन अप्रोक्सीमेटली जीरो। एक और आंसर आया था, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगना बंद हो जाएगा। और कोई? अब ध्यान से सुन लो भाई, जब भी कभी, जब भी कभी लैम्डा एम में, जब भी कभी लैम्डा एम में मतलब मोलर कंडक्टेंस में चेंज आने बंद हो जाए, उसको आप लोग क्या बोलते हो? Infinite dilution. जैसे एक बच्चे ने कहा ना इनफाइनाइट डाइल्यूशन मतलब कॉन्सेंट्रेशन जीरो, मान ली उसकी बात ठीक है, ये तो मैथमेटिकली हो गया। अब उसको समझाना हो तो क्या समझाओगे? जब आपके पास लैम्डा एम अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे पहुँच जाए, जब आपके पास लैम्डा एम अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे पहुँच जाए और उस जगह पे जो भी वॉल्यूम हो, दस लीटर, पचास लीटर, दो लीटर, आधा लीटर, एक लीटर, उसी को तुम क्या बोल देते हो? Infinite volume. No change in the lambda m possible, तो उसको बोलते हो इनफाइनाइट। इसी को उस बच्चे ने जो बोला वो बोल देता हूँ मैथमेटिकली क्या, when the concentration is zero. इसलिए तो आपको पता होगा ना, जब आप बारहवीं क्लास पढ़ रहे थे तो टीचर ने कभी-कभी या लैम्डा एम नोट लिखा, कभी-कभी या लैम्डा इनफाइनाइट लिखा। तो जब जीरो लिखते हो ये कॉन्सेंट्रेशन का रेफरेंस है, और जब इनफाइनाइट लिखते हो तो ये वॉल्यूम का रेफरेंस है।
ए डिबाई हकल और सेंगर कांस्टेंट है। ये दो चीजों पे डिपेंड करता है, नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट पे और इनके चार्ज पे। dho constant. बोलो। वापस बोलो। हाँ कह सकते हो, इसमें कोई, हाँ बिल्कुल ठीक है। दो तीन चीजों को आप फोकस एक साथ देखो ना, एक पहले उस बच्चे ने बात ठीक बोली, वो भी मुझे ठीक लगी, मतलब समझाने के दो तीन पॉइंट हो तो बहुत अच्छा रहता है। नंबर वन, उस बच्चे ने कहा जब कॉन्सेंट्रेशन जीरो हो जाए, बस ठीक है, ये तो उल्टा हो गया मैथमेटिकली। दूसरा जो मैंने बोला कि जब हमारे पास वॉल्यूम इतना हो जाए कि जब लैम्डा एम में चेंज आने बंद हो जाए, लैम्डा एम में चेंज आने बंद हो जाए, ठीक है, और जब उनके बीच में इंटरेक्शंस नहीं हो पा रहे, ठीक है, ये तीन चार बातें आप बोल सकते हो एक साथ, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब इसका ग्राफ बनाने जा रहा हूं। लैम्डा एम समझ में आ गया, लैम्डा एम नोट समझ में आ गया, ए समझ में आ गया, रूट सी तो पता ही है कौन है, कॉन्सेंट्रेशन। चलो जी ग्राफ देखो इसका, आप यहाँ लैम्डा एम लिख दिया या रूट सी लिख दिया, ठीक है भाई, या लैम्डा एम लिख दिया या रूट सी लिख दिया, एक तरफ लैम्डा एम है एक तरफ रूट सी है। अब ध्यान से सुनो, अब आपको समझना क्या है कि जब मैं अभी जो आपने बोला ना, आज नौ बजे जब क्लास स्टार्ट हुई थी, जो बातें हम बोलते जा रहे हैं वही यहाँ कॉपी पेस्ट करते जा रहे हैं, क्लियर? वापस सुनो, जब भी रूट सी बढ़ेगा, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी, तो कंडक्टेंस कम हो रही है, ठीक है। और उल्टे चले, उल्टे, इसका उल्टा यहां कौन बढ़ रहा है, वॉल्यूम, तो कंडक्टेंस क्या हो रही है, बढ़ रही है। अब एक छोटी सी बात और समझ लूं, यहां मैंने एक परपेंडिकुलर डाला कॉन्सेंट्रेशन एक्सिस पे, ये किसको इंडिकेट कर रहा है, हाई कॉन्सेंट्रेशन को। और आपको पता होना चाहिए हाई कॉन्सेंट्रेशन पे जो मैं इसकी कंडक्टेंस मान के चलता हूं उससे डिफरेंट आती है, क्योंकि आप ही लोगों ने मुझे थोड़ी देर पहले बताया था कि सर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होएगी तो कंडक्टिविटी कम हो जाएगी, तो dho equation की एप्लीकेबिलिटी मॉडरेट कॉन्सेंट्रेशन तक तो है, लेकिन dho equation की एप्लीकेबिलिटी dho equation की एप्लीकेबिलिटी हाई कॉन्सेंट्रेशन पे नहीं है। Dho equation की एप्लीकेबिलिटी dho equation की applicability low concentration moderate concentration सब तो ठीक है, लेकिन जैसे ही कॉन्सेंट्रेशन आप हाई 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 करने लगते हो, तब यहाँ जो मोबिलिटीज हैं वो वेरी लेस हो जाएँगी। इस वजह से dho equation की एप्लीकेबिलिटी मॉडरेट कॉन्सेंट्रेशन तक तो ठीक है, बिल्कुल स्मूथ चलता है, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाते जा रहे हो, लैम्डा एम घटता जा रहा है, लेकिन जैसे ही तुम हाई पे आओगे तो एक्सपेक्टेड से भी अलग बिहेवियर दिखने लगेगा। क्यों दिखने लगेगा? कारण है क्योंकि मोबिलिटी is very less हो गई है, लाइन फॉलो हो ही नहीं पाएगी। और ये तुम्हारे पास वाई जो लीनियर इक्वेशन है उसी का तो लिटरली फॉलो हो रहा है, और ये आपके पास कौन है? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। लेकिन मैंने जब इसको वीक पे लगाया तो वीक पे तो बिल्कुल ही बेकार हो गया, ये ऐसे वेरिएशन आ रहा है। It is for weak electrolyte. तो मैं dho equation के बारे में दो तीन बातें कर लूं। ये एप्लीकेबल है कब? For the moderate concentration, not applicable at high concentration. High concentration पे एप्लीकेबल क्यों नहीं है? बड़ा सीधा सा जवाब है, ड्यू टू, हाँ जी, लीस्ट मोबिलिटी, तो उस रेशो में फिर कंडक्टेंस आ नहीं पाएगी। दूसरा, इसकी applicability for the strong electrolyte है, क्योंकि वो लिटरली किसको ओबे कर रहा है? लाइन को। लेकिन ये not applicable है इसके लिए, वीक के लिए। क्यों? क्योंकि उसके लिए लाइन बन ही नहीं रही। उसके लिए जो लीनियर इक्वेशन हम ओबे करते हैं y is equal to m x plus c या y is equal to m x minus c, वो ओबे हो ही नहीं रहा। तो dho equation है क्या? अगर लिटरली अपने दिमाग में लेकर आओ, dho equation is the representation of variation in concentration in lambda m। तो आप बोलोगे हाँ हाँ ये बात बिल्कुल ठीक है। अगर मैं कहीं ना कहीं आपको ये बोलना शुरू करूं कि मेरे पास लैम्डा एम, एक सेकंड रुकना भाई, सेटिंग कर, हाँ जी, थोड़ा अभी भी अंधेरा ही लग रहा है ना, चलो कोई नहीं। मॉर्निंग मॉर्निंग, तो अभी आया क्लास में, क्या बात है। अच्छा अच्छा चलो अच्छा जी, जितने बच्चे क्लास में बैठे ये पाँच चार बच्चे हाथ नीचे कर लो, प्रियाशा, तानिश, विनीत और नंदिनी। जो बात मैं आपसे कह रहा हूँ उसको अपने दिमाग पे जोड़ मार के देखो मैं क्या बोल रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि आप लैम्डा एम का कॉन्सेंट्रेशन के साथ वेरिएशन कैसे करवाते हो। बड़ा आसान है, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी लैम्डा एम कम, क्यों कम होएगा? बड़ी सिंपल सी बात है, जब भीड़ बढ़ेगी, जब कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी तो मोबिलिटीज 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 क्या हो जाएँगी, डाउन आ जाएँगी। उसने कहा ओके नो प्रॉब्लम, क्या इसको एक्सप्लेन करने का कोई तरीका है? उसने कहा है ना, डिबाइज इक्वेशन। उसने कहा डिबाइज इक्वेशन क्या है? कहते जी lambda M is equal to lambda M naught minus A root C. उसने कहा जी लैम्डा एम क्या है? मैंने कहा जी जो भी कॉन्सेंट्रेशन तो मेंशन कर दो इनफाइनाइट इनफाइनाइट वॉल्यूम और जीरो कॉन्सेंट्रेशन के अलावा। उसने कहा ठीक है, तो अब सोचो यहाँ लैम्डा एम है और ये पॉइंट किसको इंडिकेट कर रहा है? मैक्सिमम वैल्यू को। अब मैक्सिमम वैल्यू के बाद इनमें कमी आनी शुरू हुई। एक पॉइंट ऐसा आएगा जब डीएचओ भी स्ट्रोंग पे लगना बंद कर देगा। उसने कहा जी डीएचओ स्ट्रोंग पे तो लगता ही है। मैंने कहा नहीं नहीं बंद कर गया। उसने कहा कब बंद कर गया? मैंने कहा जब आपने कॉन्सेंट्रेशन इतनी बढ़ा दी कि आयंस मूव करने बंद कर गए। तो इसका मतलब डीएचओ एप्लीकेबल है। हाँ है। किस पे एप्लीकेबल है? स्ट्रॉन्ग पे। क्यों है? क्योंकि वो इक्वेशन लाइन की थी तो लीनियर इक्वेशन ओबे हो रही है। उसने कहा लेकिन हाई कॉन्सेंट्रेशन पे ये भी फेल है। मैंने कहा फिर इसको वीक पे लगा के देखना। कहते वीक पे तो ये सुपर फेल है, क्योंकि वीक का जो ग्राफ बन रहा है वो लीनियर ही नहीं बन रहा। That's why DHO equation is the representation, is the is the demonstration of lambda m versus concentration और वॉल्यूम। पहली बात, वीक पे लगा ना, स्ट्रॉन्ग पे लगा हाँ, ऑलवेज लगा ना। उसमें एक छोटी सी बात हो रही, वो था आपके पास प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, जिसको आप ए बोल रहे हो, डीएचओ कांस्टेंट, इसकी वैल्यू एक तो नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट पे डिपेंड है, एक उन पे पड़े हुए चार्ज पे डिपेंडेंट है। अगर charge plus one plus one है तो सेम है, minus one plus one plus two minus two है तो फिर change, plus two plus three minus three फिर चेंज, तो चार्ज बदलता जाएगा, ए की वैल्यू बदलती चली जाएगी। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ गई कि वीक इलेक्ट्रोलाइट का, सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ गई कि वीक इलेक्ट्रोलाइट का हम लैम्डा एम कैसे निकालें। सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ गई कि वीक इलेक्ट्रोलाइट का लैम्डा एम हम कैसे निकालें। उसने कहा जी बड़ा आसान तरीका है, उसके लिए एक हेल्प ले लो जिसका नाम है कोलराउश।
यहाँ शुरू हो जाएगा आपका K O H L R O U S C H Kohlrausch principle. क्या चीज है भाई ये? ये explanation of the explanation of the lambda M of weak electrolyte है, यानी वीक इलेक्ट्रोलाइट जिसको आप dho equation से एक्सप्लेन करने में कैपेबल नहीं हो पाए, उसको अब एक्सप्लेन करने का तरीका आपके पास कोलराउश प्रिंसिपल है। उसको एक्सप्लेन करने का तरीका कोलराउश प्रिंसिपल है। तो पीछे जितने भी पेजेस थे उस पे यस और नो में जवाब देना, फिर कोलराउश को शुरू करेंगे हम लोग। हाँ भाई, यहाँ से मैंने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का कंडक्टर शुरू किया, मुश्किल से एक से डेढ़ मिनट में रिवीजन है। कंडक्टर वो हुआ जो सबस्टांस अपने में से इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रिक करंट को पास करवा ले। दो टाइप के हैं, मेटलिक और इलेक्ट्रोलाइटिक। मेटलिक मतलब जिसमें इलेक्ट्रॉन की वजह से कंडक्टेंस हो, इलेक्ट्रोलाइटिक जिसमें आयंस की वजह से हो। बोलो इस पेज पे कोई डाउट? फिर फैक्टर अफेक्टिंग में नेचर की बात चली, वीक हो स्ट्रोंग हो, वीक वो जिनके अल्फा कम है, स्ट्रोंग वो जिनके अल्फा ज्यादा है। कॉन्सेंट्रेशन की बात पे तो पूरा चैप्टर ही चल रहा है, कॉन्सेंट्रेशन को तो समझाते घूम रहे हैं हम लगातार। टेम्परेचर बढ़ेगा, आयोनाइजेशन बढ़ेगा या मूवमेंट बढ़ जाएगी। Size of ion, S block element में केमिकल बॉन्डिंग में सीखा, जितना बड़ा आयन है उतनी कंडक्टिविटी कम है। ये मैंने एस ब्लॉक के एग्जांपल लिख दिए। उसके बाद सात मेरे पास टर्म्स हैं, conductance, conductivity, resistance, resistivity, cell constant, molar conductance and equivalence conductance. यहां से आपकी फिजिक्स के एक दो फॉर्मूले उठा लिए। R is equal to rho L by A, R की जगह वन बाई जी, रो की जगह वन बाई कापा और एल बाई ए। इसमें से आर रेजिस्टेंस है, रो रेजिस्टिविटी है, जी कंडक्टेंस है, कापा कंडक्टिविटी है, L by A cell constant है। इन सब के यूनिट्स का कंफर्म होना बड़ा जरूरी है। उसके बाद फिर हम अपनी केमिस्ट्री पे आ गए, molar conductance and equivalence conductance. What is a molar conductance? एक मोल आयंस की वजह से जो कंडक्टेंस है, और what is a equivalence conductance जो वन इक्विवेलेंट की वजह से। और न्यूमेरिक वैल्यू, हाँ बोलो। हाँ हाँ हाँ, ये तो बुक्स वालों की ना बड़ी बेकार सी बात लगती है मुझे कई बार, जिसके आगे मोलर वर्ड आ गया ना, उसके आगे कंडक्टेंस लिखे कंडक्टिविटी लिखे क्या फर्क पड़ता है? हाँ हाँ बिल्कुल, जहाँ मोलर वर्ड आ गया ना तो वहाँ कंडक्टेंस मेन मेन वर्ड पता है कहाँ दिक्कत है बच्चों, कंडक्टेंस कंडक्टिविटी, मोलर वर्ड पे तो दिक्कत ही नहीं है। मोलर वर्ड का बाय डिफॉल्ट मतलब केमिस्ट्री में क्या है, mole per mole, molar per mole. ठीक है भाई। और ये दो तीन चार फॉर्मूले इनका कलेक्शन कर लेना। dho equation आई, dho equation किस पे एप्लीकेबल है, स्ट्रॉन्ग पे, क्या ऑलवेज एप्लीकेबल है? नहीं।
ठीक है भाई, कल कोलराउश के बारे में बात कर लेंगे और इसकी एंडिंग की तरफ बढ़ेंगे फिर, ठीक है ना। चलो जी, मैं पिछले तीन चार दिन से आ, इसको डाल ही नहीं रहा उस पर, क्योंकि क्लास में बच्चों की जो आ, क्लास में कंसंट्रेशन है वो जीरो हो गई है। दैट्स वाई मैं इसको यूट्यूब पे डाल ही नहीं रहा और ना ही इसको डालूँगा अभी मैं। इंस्टीट्यूट से मांग लेना अगर वो देंगे तो, मैं नहीं डाल रहा, ठीक है ना। पता चल गया अभी क्लास में कुछ होता तो है नहीं, तो चलो जी वहीं से कॉपी मार लेंगे, तो मैं इसको यूट्यूब पे डाल ही नहीं रहा। हाँ जी, मैं वो भी नहीं सेंड करता, मैं क्लास ही लिखो, एनसीईआरटी भेज दूँगा मैं आपको ना, एनसीईआरटी एनसीईआरटी भेज देना। हाँ जी हाँ जी, ओके।